राश्ट्रिय जागरन युवा संगठन द्वारा आज मनोनीत किये गए अपने व्यापारियों को एक गोश्टी करके बीजेपी के मेर उमेश गौतम द्वारा कई सीख दी गई और कई नई जिम्मेदारी उनको दी गई और इस बात पर विशेश रूप से ध्यान रखा गया कि जितने भी व्यापारी वर्ख है उनको युवा संगठन से जुड़ने का नया अफसर दिया गया एक नए प्रकार से मेर एक नए अंदाजे से व्यापारियों से इंट्रेस्ट होते दिखाई दिये उनको बढ़ चटकर इवेंट करने की राय दी जब किसी पत की शपत लेते हैं तो जिम्मेदारियों के साथ आपको पत दिये गए उनको आप पूरी तरह से निभाएंगे कि मंच पर उस्थित हमारे बड़े भाई आधणी साथ सांब सब्हुन अमारे वरेश्च पार से अधणी मुम्मा जी पुप्सवाबती है तुलकंपूर जी विशाल जी और इस सगठन से जुड़े सभी परदातकारी यहां उपस्ते सभी हमारे बरेली के सफरान नागरे नाधाय बैने और पत्रकार बंदू को अभी में पूश रहा था कि संगठन व्यापारिक है या सामाजिक है तो मुझे बंदा लगा कि नहीं समाजिक है और समाजिक कारे हम लोग करते हैं, संगठन जब भी बनते हैं, तो हम अकेले अगर समाज की सेवा करने निकले हैं, तो शायद बहुत बड़ी सेवा नहीं कर सकते हैं, इसलिए संगठन बनते हैं कि सामोही रूप से, अगर हम लोग पचास लोग हैं या 20 लोग हैं तो शायद हम इतनी अच्छी सेवा कर सकते हैं जो हम अकेले नहीं कर सकते हैं जोगी खाली अगर थन्दी हमारे पास है तो इस तरह के बहुत सारी परिशानी आती है इसलिए संगठन बनते हैं कोई उसमें अपने व्यक्रिट से सहयोग कर रहा ह कोई कहीं काम में जाके हाथ बटा रहा हैं तो इस तरीके से संगठन बनता है उसमें हर गक्षी का सहयोग बहुत महत्तून होता है तो मुझे उम्मीद है कि जो संगठन आपने बनाया है और जो चल रहा है अभी मुझे पता लगा कि अनाधाले में भी आपने कुछ प्रोग हुआ है जैसे हैं एक चाहिए सालमें करें जाहे एक प्रोग्राम करें लेकिन प्रोग्राम करें कि सारे शठति यह चेहने आए आगे लिए कैसे बात रहा है